हेलो बच्चों लोग, तो कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे और अपने हेल्थ का ख्याल रख रहे होंगे, क्योंकि Exams चल रहे हैं बच्चों के, तो जोरों शोरों से प्रिपरेशन में लगे हुए हैं। ठीक है बच्चों लोग, चलिए तो एक बार बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल JRM Education Hub में। और मैं चाहता हूं कि हमारे बच्चों के अच्छे मार्क्स आए, आए ही आए और आएंगे ही आएंगे, इसीलिए हम इंपॉर्टेंट मटेरियल्स करवा रहे हैं boards के लिए। तो आज हम कुछ इंपॉर्टेंट Numericals लेकर आए हैं class 10th के साइंस के। तो शुरुआत करने से पहले सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर कर दीजिए, और हाँ चैनल को subscribe कर लीजिए अगर वीडियो अच्छी लगी है तो। ठीक है, चलिए बाकी इंपॉर्टेंट मटेरियल्स लगी क्या है, लगेगी वीडियो आपको अच्छी। ठीक है, बाकी हम जो इंपॉर्टेंट मटेरियल है वो हम आपको कवर करा रहे हैं। हाँ, एक और बात आपको बतानी थी कि जो क्लास ट्वेल्थ वाले बच्चे हैं जिनके पास फिजिक्स केमिस्ट्री बायो हो या मैथ हो, तो हमने कुछ इंपॉर्टेंट मटेरियल उनके लिए बायोलॉजी के कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस और उनकी प्लेलिस्ट बना दी है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। ठीक है, और क्या कहते हैं जो फिजिक्स वाले बच्चे उनकी तो पूरे चैप्टर वाइज हमने क्या बनाया इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की क्या बनाई है प्लेलिस्ट बना दी है, तो आप वहां से जाकर कवर कर सकते हैं। बाकी जो साइंस वाले बच्चे हैं उनके लिए हमने चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह एनसीईआरटी वाले और प्रीवियस ईयर सब करवा दिए हैं, प्लेलिस्ट जाकर आप चेक कर सकते हैं वहां पर। और एक वीडियो बनाई है हमने चैप्टर वाइज, वहां आप जाकर class 10th के साइंस के पूरी साइंस एक वीडियो में कवर कर सकते हैं। ठीक है चलो, तो चलो आज हम Numericals करने वाले हैं, तो सभी लोग जाकर जो टेंथ है ट्वेल्थ में प्लेलिस्ट वगैरह चेक कर लेना। चलिए शुरुआत करने से पहले एक बार सभी लोग थम्स अप कर देंगे और चैनल को subscribe कर लीजिए अगर अगर अभी तक subscribe नहीं किया है तो। चलिए तो आज हम कुछ दो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाए हैं और हमने दो तीन वीडियो और बना दिए Numericals पर, वहां जाकर आप कर सकते हैं। अभी मोस्टली हमारा इलेक्ट्रिसिटी का ही कवर करवा रहे हैं हम। ठीक है चलो, बाकी आपका लाइट का रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन वाला है वो भी हम आपको कवर जल्दी से जल्दी करवा देंगे। ठीक है, चलिए शुरू करें। अब देखो साइड में ना एक शादी है, तो अगर शोर शराबा आए तो थोड़ा सा मैनेज करके चलेंगे सभी। ठीक है, चलिए तो क्वेश्चन पढ़ लेंगे आप सभी लोग। क्वेश्चन कह रहा है बच्चे लोग, जो बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं ना नालायक, boards में भी एग्जाम में भी नहीं पढ़ रहे हैं, तो बता रहा हूं मैं, रिजल्ट अगर खराब आया ना तो फिर माँ बाप झाड़ू लेके पीछे पड़ जाएंगे। माँ माँ के तो फूकनी बेलन डंडा झाड़ू सब चलेंगे, पापा की बेल्ट उतरेगी। रिजल्ट पर तो होता है ना, होता है है ना, तो इसलिए सही से पढ़ो। बाकी जो बच्चे थोड़े से बुरी गलत संगत में हैं, अगर गलत संगत क्या, थोड़े से जिनके बाबू सोना है ना, तो वो थोड़े दूर रहें, अभी पढ़ाई पर ध्यान दें। ठीक है, वरना कहते हैं ना, क्या कहते हैं, वरना पकड़ना पड़ेगा रोने के लिए कोना, जब छोड़ जाएंगे आपके बाबू और सोना। ठीक है, क्योंकि <laughs> क्योंकि बाबू सोना सिर्फ चूना लगा के जाते हैं। ठीक है, तो पढ़ाई पर ध्यान दे लो फिलहाल तो। ठीक है बच्चा लोग, चलिए शुरुआत करते हैं। चलिए, एन इलेक्ट्रिक, पहला क्वेश्चन क्या है, an electric iron of resistance 20 ohm. एक क्या कह रहा है, एक इलेक्ट्रिक आयरन है, आयरन तो आपको पता ही होगा, इस्त्री, इस्त्री से बहुत से लोग फीमेल पे पहुंच गए, नालायक वो इस्त्री, प्रेस वाली इस्त्री, जिसे कपड़े प्रेस करते हैं, इस्त्री करते हैं ना। तो an electric iron of resistance 20 ohm है, उसमें कितना रेजिस्टेंस दे रखा है, 20 ohm, takes a current of 5 ampere, जो कि कितना करंट कंज्यूम कर रहा है, 5 एम्पियर करंट को कंज्यूम करता है। Then calculate the heat developed in 30 seconds. वो कह रहा है 30 सेकंड्स में कितनी हीट डेवलप होगी उस आयरन में, वो आपको बतानी है। आपको बताना है या हीट जूल्स लॉ यहां पर लग रहा है, ठीक है, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट जो है वो वहां लगता है, जैसे कि आयरन रॉड वगैरह हो गई जिसमें सब पानी गर्म करते हैं, ठीक है, या आयरन की स्त्री वगैरह हो, ये हो गई, आयरन वगैरह हो गई, ठीक है। तो ये सारे क्या हीट, ये हीट प्रोड्यूस करते हैं, क्या करते हैं, हीट प्रोड्यूस करते हैं। तो यहां पर आपको पहले जो चीजें देख रखी है वो आप निकाल लेंगे। चलिए क्या निकाल लेंगे, पहले तो आपको दे रखा है आर दे रखा है, क्या दे रखा है बेटा आपको रेजिस्टेंस दे रखा है ना, कितना दे रखा है 20 ओम, कितना दे रखा है 20 ओम। पहली बात तो हमारी ये क्लियर हो गई। तो चीजें पहले दे रखी है ना वो आप उतार लिया करो, उससे होता है कि आपको ना सॉल्व करने में थोड़े से ईजी हो जाता है आपके लिए, ठीक है। चलो चलिए, इजी तो सब कुछ है जिंदगी में, ठीक है, बस आप समझते नहीं हो नालायक हो। चलो तो आई दे रखा है कितना, 5 एम्पियर, कितना दे रखा है बच्चा, 5 एम्पियर। टाइम और दे रखा है, टाइम क्या दे रखा है, टाइम दे रखा है आपको बिटुआ 30 सेकेंड। कितना दे रखा है, 30 सेकेंड दे रखा है। कितना दे रखा है, 30 सेकेंड दे रखा है। तीन चीजें दे रखी हैं, आई आर टी। अब हीट निकलवा रहा है, क्या निकलवा रहा है, हीट। तो सोचो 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 एक बात, इस, इस चीजों को देख के ही फॉर्मूले याद आ जाते हैं। याद करो जल्दी याद करो, वो गाना है ना, याद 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 बस याद रह जाती है, जब बाबू सोना छोड़ जाते हैं ना। चलो फिलहाल तो क्वेश्चन पढ़ लो, ठीक है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है क्या निकालना है, हीट निकालनी है। तो हीट बराबर एक फॉर्मूला याद आ रहा होगा, जल्दी करो अपने दिमाग के घोड़े दौड़ाओ। तो एक फॉर्मूला निकल के आता है आई स्क्वायर आर टी। क्या निकलता है, आई स्क्वायर आर टी। आया कि नहीं आया, आया कि नहीं आया? अगर नहीं आया है तो याद कर लो, नहीं तो क्या होगा, नहीं तो तुम्हारी पिटाई होने वाली है। अगर ये फॉर्मूला भी तुम्हें याद नहीं है, हीट वगैरह के दो चार फॉर्म, हीट का फॉर्मूला याद कर लो, ठीक है, पावर वगैरह के याद कर लो, तो ये तो पता होना चाहिए। आप बच्चे तो हो नहीं, अब टेंथ क्लास में आ गए हो, ठीक है। चलिए तो आई कितना दे रखा है, आई दे रखा है आपको 5 एम्पियर, तो 5 का स्क्वायर हो गया बेटा, क्या हो गया, स्क्वायर हो गया। आर कितना है आपका, आर दे रखा है आपका 20 और टाइम दे रखा है 30 सेकेंड, ठीक है। चलो अब इसे क्या करेंगे, कैलकुलेट कर लेंगे, तो हीट बराबर कितना हो जाएगा, फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव, ये तो आप कर ही लोगे अब, और ये कर दो तो कितना हो जाएगा, थ्री टू जो सिक्स हंड्रेड हो गया ये तो टोटल, ठीक है। चलो और कुछ कर लो, अब इसे कैलकुलेट कर लो, कितना बैठेगा। अब ये भी ना करो तो फिर नालायक हो तुम, ठीक है। चलो 25 का अगर टेबल भी याद होगा तो भी कर लोगे। कितना होता है, 25 सिक्स जा अरे नलायक हो, चलो ऐसी कर लो, सिक्स फाइव जा थर्टी, थर्टी का जीरो, थ्री कैरी, थ्री सिक्स टू जा ट्वेल्व और थ्री फिफ्टीन। तो अगर जिसको टेबल भी याद होगा ना, हिंदी में भी याद हो तो हिंदी में कर लो। पच्चीस छिक्का कितना होता है, डेढ़ सौ होता है। हिंदी में याद रहते हैं वो, वैसे ट्वेंटी थाउजेंड इंग्लिश में भी याद है, हिंदी में भी याद है, पर जिनको नहीं है वो जैसे भी याद कर लो, टेबल तो टेबल होते हैं आपको, ठीक है। चलो तो कितना हो गया ये आपका डेढ़ सौ, बाकी दो जीरो और लगा दो आप, ठीक है। तो आपका क्या फिफ्टीन थाउजेंड हीट है तो जूल हो जाएगा, जूल हो जाएगा। अब पता है जूल में दे रखा है, इसको अगर किलो जूल में कन्वर्ट करना है तो थाउजेंड से डिवाइड कर दो इसे, तो कितना हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा आपका फिफ्टीन किलो जूल। सो ये आ गई आपकी हीट, मतलब ये कि अगर कितना इतना रेजिस्टेंस है ट्वेंटी ओम, करंट दे रखा है फाइव एम्पियर, टाइम दे रखा है थर्टी सेकेंड, तो कितनी हीट कैलकुलेट होगी, कितनी हीट डेवलप होगी उस आयरन में, तो होगी बेटा कितनी, फिफ्टीन किलो जूल। कितनी होगी, फिफ्टीन किलो जूल। बोलो सियापति रामचंद्र की जय। आ गया आंसर। चलो जी, अब क्या कह रहे हैं, अब हमारा सेकंड क्वेश्चन पढ़ लेंगे, सेकंड पढ़ लो। चलो सेकंड क्वेश्चन क्या कर रहा है, an electric an electric refrigerator rated four hundred watt. वो कह रहा है कि इलेक्ट्रिक रेफ्रिजरेटर है, घर में फ्रिज तो हो गई सबके, नहीं है, झूठ बोल रहे हो, झूठ बोल रहे हो ना लायक सबके घर में। एक इलेक्ट्रिक रेफ्रिजरेटर है जो इसकी कितनी रखी है, इसमें रेट दे रखी, पावर दे रखी कितनी है, फोर हंड्रेड वॉट। कितनी है, फोर हंड्रेड वॉट है उस रेफ्रिजरेटर की power. Operates eight hour per day, कितना चलाया जा रहा है, आठ घंटे पर डे चलाया जा रहा है। So what is the cost of the energy to operate it for thirty days at rupees three per kilo watt. और बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा, इसमें आपके घर में रीडिंग वगैरह आती है ना, बिल पे करते हो ना, तो उसमें कहते हैं तीन रुपए रीडिंग है, चार रुपए रीडिंग है, तो उसका मतलब यही होती है वो reading, kilowatt per hour, kilowatt per hour, समझ आ गया। अब वो कह रहा है आठ घंटे पर डे चल रहा है, थर्टी डेज टोटल चलाना है उन्हें, तो ती, अगर तीन रुपए के भाव से अगर निकाला जाए तो इस कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग कितना कॉस्ट बैठेगा टोटल, कितनी एनर्जी कंज्यूम होने के बाद और उस एनर्जी का कॉस्ट कितना बैठेगा आपको तीस दिन में बताना है उस रेफ्रिजरेटर के द्वारा, जिसकी पावर कितनी दे रखी है फोर हंड्रेड वॉट, जो कि आठ घंटे पर दिन चलता है, ठीक है। तो आपको क्या निकालना है बच्चा लोग, आपको कहाँ निकालना है, आपको निकालनी है पहले तो एनर्जी निकालनी पड़ेगी। क्या निकालनी पड़ेगी, एनर्जी। तो पहले एनर्जी कितनी कंज्यूम हो रही है total, so total energy consume आप लिखेंगे कि कितनी लिखेंगे, टोटल एनर्जी कंज्यूम्ड लिख लेंगे आप, क्या कितनी हो रही है, total energy consumed in thirty days, कितनी बेटा, इन थर्टी डेज। और थर्टी डेज में कब, जब वो आठ घंटे पर डे चल रहा है, ठीक है, कितना चल रहा है, तो कितना, तो कितना हो जाएगा, एट घंटे पर डे चल रहा है, मतलब कितनी, तो इसकी पहले तो ये दे दो कितनी पावर दे रखी है बेटा, इसकी पावर देख लो, पावर दे रखी कितनी, फोर हंड्रेड वॉट, और ये दे रखा है आपका आठ घंटा, कितना दे रखा है, आठ घंटा। चलो तो पावर लिख लेते हैं पहले तो, 400, 8 घंटे पर डे चल रहा है तो 8 आवर पर डे, 8 आवर पर डे आया ना, ठीक है। और कितने दिन के लिए, 30 डेज के लिए चल रही है तो 30 डेज, ठीक है, 30 दिन के लिए। तो आपकी कितनी बैठेगी, मल्टीप्लाई कर लो इसे, कैलकुलेट कर लो, सो डे से डो ही उड़ा दो, ऐसे ही उड़ा दो इसे। तो ये पा-, यहाँ वॉट थी ना पावर, चलो ये वॉट है, तो कितना बैठेगा ये बेटा, ये बैठेगा चार अट्ठे बत्तीस और तीस ये, तो कर लो मंडे आठ तीन चौबीस, चौबीस चौके तो 96 कितना बैठेगा, नहीं चौबीस चौके कितना होता है, मल्टीप्लाई कर लो, चलो एट थ्री ट्वेंटी फोर, कैलकुलेट, आपकी गलती नहीं होनी चाहिए आपकी गलती उसमें, ठीक है, कैलकुलेशन में एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ठीक है, हाँ ठीक तो है, ठीक है, चलो ये हो गया, ये हो गया, तो आपका कितना बैठेगा, ये बैठेगा तो आपका 96 ही बैठेगा आपके, ठीक है। बाकी ये 3 जीरो और थे तो आप इन्हें कर लेना कैलकुलेट, ठीक है। चलो यहाँ जगह नहीं है, फिर भी मैंने कहा था ना साइड में शादी हो रही है, तो आप थोड़ा ध्यान रखिएगा, ठीक है। चौबीस चौके कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर इंटू फोर कितना हो जाएगा, ninety six thousand, ninety six thousand watt hour, कितना वॉट आवर। और आपको पता है कि एनर्जी जो हमारी ये होती है ना वो कितनी होती है, किलो वाट आवर में होती है रीडिंग, ठीक है। तो जब 96,000 दे रखा है, इसको अगर किलो वाट आवर में कन्वर्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा, 96 किलो वाट आवर, कितना हो जाएगा बेटा, 96 किलो वाट, मतलब 96 रीडिंग, 96 रीडिंग आपकी टोटल कितनी होंगी, 96 रीडिंग आएंगी, ठीक है। अब इसको कैलकुलेट कर लो रुपए के हिसाब से, ठीक है। तो टोटल कॉस्ट कितनी बैठेगी, जब 3 रुपए के हिसाब से दे रखा है तो टोटल कॉस्ट बैठेगी आपकी, तो टोटल कॉस्ट बैठेगी कितनी, रुपीज थ्री इंटू कितना, three into ninety six, three into ninety six कितना बैठेगा, थ्री सिक्स एटीन, ठीक है, वन कैरी थ्री नाइन जे ट्वेंटी सेवन और वन ट्वेंटी एट, ठीक है। तो कितना बैठेगा आप बेटा आपका, ये बैठेगा आपका two eighty eight rupees, two eighty eight rupees, two eighty eight rupees. तो इतनी एनर्जी कंज्यूम हुई थी 96 किलोवाट आवर, जिसके रुपए निकले तो 288 मतलब 288 रुपए आपके उस रेफ्रिजरेटर के द्वारा, जिसकी पावर कितनी रखी 400 वाट, जो 8 घंटे पर डे चलाया जा रहा है, जिसकी रीडिंग दे रखी है किलोवाट पर आवर, 3 रुपए किलोवाट पर आवर है उसकी रेट जो है, ठीक है, वो 30 दिन के लिए, तो उसकी जो रुपए जो टोटल कंज्यूम होंगे एक महीने में वो 288 रुपए होंगे। कितने होंगे बच्चा, 288, मतलब 288 रुपए क्या होंगे, खर्च होंगे उस पर, ठीक है बच्चा लोग। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप इन्हें कवर कर लेना, आपसे डायरेक्टली एग्जाम में पूछ सकता है, कई बार पूछा गया है, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। बाकी जो मैंने बताया है कि मेहनत करते रहिए, मेहनत का फल मीठा ही होता है, कड़वा तो होता नहीं है, ठीक है। बस ये है जितनी ज़्यादा मेहनत होगी उतना अच्छा रिजल्ट बनेगा, जितनी कम होगी उतना कम, है ना। और जो बच्चे गलत संगत में हैं अब भी, जो बच्चे अब भी फ़ोन वगैरह पर लगे रहते हैं अपने दोस्तों वगैरह से साथ, ठीक है, तो उनको मैं बता दूं कि मैंने अभी जैसे बताया कि बाबू सोना चूना लगा के जाते हैं, क्या लगाते हैं, बाबू सोना लगाते हैं चूना, और जब छोड़ के जाते हैं तो पकड़ना पड़ता है कोना, तो सुधर जाओ बच्चा, ठीक है। तो इन सब चीज़ों से दूर रहें फिलहाल। एग्जाम के बाद आप दोस्त यारों से जितना मिलना है मिलिएगा, मूवी देखने जाना जहां जाइएगा, बस फिलहाल के लिए पढ़ लीजिए, ठीक है। मेरे लिए ना से अपने लिए ही पढ़ लो, अपने लिए ना से अपने माँ बाप के लिए पढ़ लो, पढ़ लो, पर अभी अभी पढ़ लो कुछ वक्त के लिए, ठीक है। चलो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर वीडियो अगर वीडियो अच्छी लगी हो, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो कमेंट जरूर करके जाइएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, और हाँ चैनल को subscribe कर लीजिए अगर आपने subscribe नहीं किया है तो। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, अपने हेल्थ का ख्याल रखिएगा और अच्छे से एग्जाम दीजिए। आज शायद मैं बहुत जल्दी, आज या कल में मैं आपको, क्योंकि परसों आपका एग्जाम है, तो मैं कल शायद आपके लिए इंग्लिश की वीडियो लेकर आऊंगा, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताऊंगा, किस तरीके से आपको कवर करना है, तीन घंटे में कैसे करना है, क्योंकि आपको फर्स्ट एग्जाम है, ठीक है। चलो चलिए मिलते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया बेटा आप सभी का। इसी तरीके से अपना प्यार और दुलार बनाए रखिए और अपने भाई मनीष को सपोर्ट करते रहिए। चलिए जाते जाते चैनल को subscribe कर लेना। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच आप सभी को। चलिए।